लो गाईस यह हमें जो question दिया हुआ है इसमें है के line जो है उसका point P 20 mm अबो है HP के और 30 mm in front of VPA और जो point Q है उसका वो 80 mm अबो है HP के और 60 mm in front of VPA उसकी जो projector से line के वो 60 mm apart है मतलब दूर है एक दूसरे से तो मैंने दो point ले लिए O और O- यह जो है यह 60 mm एक दूसरे से दूर है फिर देन हम 20 mm अबो है और 30 mm in front of VPA बनाएंगे तो यहाँ पर जो perpendicular हम ड्रो कर रहे है यहाँ पर हम 20 और 30 ले रहे है 20 mm अबो लिया और 30 mm नीचे in front of VP जो आता है वो नीचे आता है ठीक है तो हमने यह पर इनको point दे दिया है और 30 60 mm apart हमने ले ही लिया है तो यह जो है यह 80 mm अबो आ रहा है HP के 30 mm अबो लेंगे इसको हम इसको हमने इसको पॉइंट मार्क कर दिया है और जो है below 60 mm in front of VP भी है तो हम 60 नीचे लेंगे then हम simple करेंगे यह सभी points को मिला देंगे इस point को हम P से denote करते है small piece इसको हम P' से denote करते है इसे हम small Q से denote करते है इसे हम Q' से denote करते है then हम P' और Q' को मिला देंगे और इससे थोड़ा आगे तक line भी ले लेंगे इसको dark करेंगे हम और इसके आगे थोड़ा सा projector बढ़ा देंगे जहां पर यह x y line को meet करें देन हम इसमें भी same SI करेंगे देखिए आप यह trace बहुत दूर जा रही है तो हम इसे और extend करेंगे line को जहां तक यह reference line को meet ना करें अब reference line को भी थोड़ा सा extend करेंगे हम यह जो point है हमारा जहां पर reference line को meet कर रही है यह जो है हमारा front view है front view की जो line है जहां पर reference line को meet करती है वहां से हम एक perpendicular draw करेंगे then हम perpendicular draw कर रहे और उस perpendicular पर जो हमारे top view की line जो extend करने पर meet करती है वह हमारी horizontal trace होती है और जो हमारी top view की line है जहां पर meet करती है reference line xy से then वहां पर हम जो perpendicular draw करते हैं और उससे जो यह हमारी front view की extended line है meet करती है वह हमारा vertical trace होता है then this point is vertical trace तो हमें इस question में यही पता करना था कि vertical trace और horizontal trace होता क्या है thank you guys